नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Class 8 Geography के कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स को डिस्कस करेंगे और जो नोट्स होने वाले हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसका नाम है Minerals and Power Resources। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे, उसके बाद हम लोग नोट्स को डिस्कस करेंगे। तो जैसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में पहला पॉइंट जो आता है वो रॉक है कि रॉक होती क्या है। तो rock is an aggregate of one और मोर मिनरल्स। एग्रीगेट का मतलब होता है कॉम्बिनेशन या मिक्सचर, ठीक है। तो जिसमें एक या एक से ज़्यादा मिनरल्स पाए जाएंगे तो उसको क्या कहा जाएगा, रॉक कहा जाएगा। Without definite composition of constituent of minerals. अब मिनरल्स में क्या पाया जा रहा है, जैसे Mineral मान लीजिए एल्युमिनियम पाया जा रहा है, ऑक्सीजन पाया जा रहा है, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें अगर मिनरल्स में पाई जा रही है तो उसका कंपोजिशन जो होगा, कंपोजिशन का मतलब ये जरूरी नहीं है कि एक 21% है तो हमेशा 21% ही पाया जाए, ठीक है। तो मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि जो कंबाइंड, अ, ये सब चीज़ें हैं इनका कोई प्रॉपर कॉम्बिनेशन नहीं है, प्रॉपर कंपोजिशन नहीं है, कुछ भी कंपोजिशन हो सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं और देखिए और क्या कह रहा है, और क्या होता है। तो ओर इज अ रॉक, तो ओर एक क्या है, रॉक होता है। और इससे क्या किया जाता है कि मिनरल्स को इसमें से माइन किया जाता है, मिनरल्स को इसमें से निकाला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं, अब जैसे आपको मिनरल्स बताएंगे मिनरल्स क्या होते हैं, तो मिनरल्स आपने देखा कि मिनरल्स कुछ भी हो सकते हैं जिसमें से हम लोग मेटल्स को निकालते हैं, जिससे मेटल्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं उनको क्या कहा जाता है, मिनरल्स। तो मेटल्स आर एक्सट्रैक्टेड, ठीक है। तो जितने भी मेटल्स हैं तो उनको जिससे भी एक्सट्रैक्ट किया जाएगा उसको क्या कहा जाएगा, Mineral कहा जाएगा। अब जैसे Mineral में आप देखेंगे तो Mineral में पहला जो टाइप है वो फेरस Mineral है। फेरस जब आपको मिले फेरस वर्ड तो आप समझिए फेरस का मतलब है it is related to iron. तो ऐसा Mineral जिसमें आयरन होता है उसको कहते हैं फेरस Mineral। और एग्जाम्पल देख सकते हैं आप लोग, जैसे पहला आयरन ओर है, दूसरा मैंगनीज है और तीसरा क्रोमाइट्स है। तो ये सबके सब तीनों के तीनों क्या हैं, फेरस Mineral हैं। और नॉन फेरस क्या होगा, जिसमें आयरन का कंटेंट नहीं होता है, डज नॉट कंटेन आयरन, ठीक है। तो ऐसे Mineral जिसमें आयरन नहीं होते हैं उसको क्या कहते हैं, नॉन फेरस मिनरल्स कहा जाता है। और इसका एग्जाम्पल है गोल्ड, सिल्वर, प्लैटिनम, बहुत सारे मिनरल्स हो सकते हैं। नेक्स्ट में आते हैं एक्सट्रैक्शन। बोला गया है कि एक्सट्रैक्शन क्या होता है, तो देखिए एक्सट्रैक्शन और माइनिंग दो अलग-अलग चीजें हैं, इनमें डिफरेंस ध्यान से देखिएगा। तो extraction it is the process of taking out minerals. तो मिनरल्स को निकालना किसमें से, अर्थ के सरफेस में से, ठीक है। तो जब हम लोग अर्थ के सरफेस में से Mineral को निकालते हैं तो उस प्रोसेस को कहते हैं एक्सट्रैक्शन। लेकिन माइनिंग अगर आप देखेंगे, माइनिंग में कहा गया है एक्सट्रैक्शन और taking out minerals from the rocks. तो जब रॉक से, ठीक है, जब रॉक से Mineral को निकाला जाएगा, एक्सट्रैक्ट किया जाएगा, अ, मिनरल्स को, तो उसको क्या कहेंगे, माइनिंग कहेंगे। तो अर्थ के सरफेस से जब एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसको हमने क्या कहा, एक्सट्रैक्शन कहा, ठीक है। और जब रॉक से उसको माइन, अ, एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसको क्या कहा गया, माइनिंग कहा गया, ठीक है। इसके बाद अगला टर्म आता है फॉसिल फ्यूल क्या होते हैं। तो देखिए फॉसिल जब भी शब्द आए, फॉसिल, फॉसिल का मतलब होता है dead and decaying plants and animals. तो जो सड़े गले प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं, अगर उनको बहुत दिनों तक रख दिया जाए तो धीरे धीरे करके अर्थ में दबते चले आते हैं। और जब वो अर्थ में दबेंगे, ठीक है, बरी होते चले आएंगे, तो वो क्या बनाएंगे, फॉसिल फ्यूल्स बनाते हैं। और इन्हीं फॉसिल फ्यूल्स को फिर बोल दिया जाता है, जैसे पेट्रोलियम है, ठीक है, कोल है, तो ये सब क्या है? तो ये सब फॉसिल फ्यूल्स हैं। ये सब एक दो दिन में, दस दिन में, हजार दिन में नहीं बने हैं, इसको बनने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लगा है। क्या लगा है? मिलियंस ऑफ ईयर्स लगा है। इसीलिए फॉसिल फ्यूल को non renewable source of energy में रखा जाता है कि इसको आसानी से रिन्यू नहीं किया जाता है, इसीलिए नॉन रिन्यूएबल है। इसके बाद आते हैं थर्मल पावर क्या होता है। थर्मल पावर की बात अगर करी जाए तो थर्मल जब भी वर्ड आए थर्मल, तो thermal is related to heat, ठीक है। थर्मल का मतलब क्या होता है? थर्मल का मतलब होता है हीट, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी ऑब्टेन करना किससे? कोयले से। तो जब हम लोग कोयले से, कोल से इलेक्ट्रिसिटी ऑब्टेन करते हैं तो ऐसी इलेक्ट्रिसिटी को कहते हैं थर्मल पावर। नेक्स्ट में आते हैं कोल के बारे में फिर से दे दिया गया है। कोल, कोल देख लेते हैं, कोल क्या होता है, तो अभी बताया था हमने, कोल एक तरीके का क्या है, फॉसिल फ्यूल है, ठीक है। और कितने सालों में बना है, तो 10-12 साल में नहीं बना है, मिलियंस मतलब दसों लाख पंद्रह लाख साल लग गए हैं इसको बनने में, ठीक है। और बना कैसे है कि जो जितने भी जायंट फर्न्स हैं, स्वैम्स हैं, मतलब जो भी पेड़ पौधे होते हैं, जब वो अर्थ में नीचे दबते चले आते हैं, ठीक है, अर्थ के अंदर नीचे दबते चले आते हैं, हाई प्रेशर मिलता है, तो क्या होता है कि बहुत सालों बाद वो फॉसिल का रूप लेते हैं, फॉसिल फ्यूल्स का। नेक्स्ट में आते हैं पेट्रोलियम पूछा गया, पेट्रोलियम क्या है? तो पेट्रोलियम भी एक तरीके का फॉसिल फ्यूल है, लेकिन कोल अगर आप देखेंगे तो सॉलिड फॉर्म में होता है, लेकिन पेट्रोलियम किस फॉर्म में है? लिक्विड फॉर्म में। और किस कलर का है? ब्लैक कलर का है, ठीक है। अच्छा, पेट्रोल और पेट्रोलियम में कंफ्यूज ना हो जाएगा, पेट्रोल अलग चीज है, ठीक है। पेट्रोल जो है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है किससे? पेट्रोलियम से निकाला जाता है। पेट्रोल, डीजल, ठीक है, नेचुरल गैस, ये सब चीजें पेट्रोलियम से निकाली जाती हैं, ठीक है। रिफाइनिंग होता है प्रोसेस, तब इसको किया जाता है। Found between the layers of rocks. अभी जो पेट्रोलियम है कहाँ पाया जाता है, तो जो रॉक्स हैं उनकी, उनके जो बीच में लेयर्स होती हैं, ऐसे लेयर है, तो यहाँ पर आपको पेट्रोलियम देखने को मिलेगा। और किन रॉक में देखा जाता है, तो सेडिमेंट्री रॉक में हमेशा पाया जाएगा और किसी रॉक में नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो सेडिमेंट्री रॉक में पेट्रोलियम पाया जाता है। और कहाँ से निकाला जाता है, तो ऑयल फील्ड्स होते हैं, जैसे अगर भारत देखेंगे तो भारत में असम में एक जगह है दिगबोई, ठीक है, वहां पर आपको ऑयल फील्ड देखने को मिलेगी। बॉम्बे हाई एक जगह है, ठीक है, बॉम्बे हाई महाराष्ट्र में है, ठीक है, यहाँ सब आपको ऑयल फील्ड्स देखने को मिल सकती हैं, ठीक है, बॉम्बे हाई है, ठीक है। तो इस तरीके से पेट्रोलियम हम लोग एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। अब आते हैं सोलर सेल क्या होता है, तो सोलर, सोलर आपको पता होगा, solar is related to what, sunlight या सन, ठीक है। तो जो डिवाइस क्या करती है, एक ऐसी डिवाइस है सोलर सेल जो सोलर एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करती है, इलेक्ट्रिसिटी में या इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, उसको सोलर सेल कहते हैं। आजकल ये बहुत ज़्यादा फेमस है सोलर पैनल। जब कई सारे सोलर सेल को कंबाइन कर दिया जाता है तो बनता है एक सोलर पैनल। क्या बनता है? सोलर पैनल बनता है। तो ये तो आप लोग ने देखा ही होगा, बहुत बेसिक चीज़ हो गई है, पहले नहीं थी। नेक्स्ट में आते हैं, अब देखिए यहाँ पर, अ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो थे वो खत्म हो गए। अब नोट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। इसको भी हम लोग ने पॉइंट वाइज ही लिखा है, जिससे आपको इंपॉर्टेंट चीज़ समझ में आ जाए और जो, अ, मेन चीज़ें हैं उनको हम लोग ने बोल्ड से हाईलाइट कर दिया है।
नेक्स्ट, तो इसमें देखिए कहा गया naturally occurring substance having a definite composition is called a mineral. तो कि Mineral क्या होता है, तो Mineral एक नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है, मतलब वो नेचर में पाया जाता है, ठीक है, नेचुरल सब्सटेंस है, आर्टिफिशियल सब्सटेंस Mineral नहीं है। और इसमें क्या होता है कि जो भी एलिमेंट्स प्रेजेंट होंगे वो डेफिनेट कंपोजिशन में प्रेजेंट होंगे। याद रखिएगा Mineral में जो भी एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं वो डेफिनेट कंपोजिशन में प्रेजेंट होते हैं। Minerals are found in the certain areas only, not everywhere. हर जगह तो पाए नहीं जाएंगे मिनरल्स। अब जैसे अगर भारत की बात करी जाए तो भारत में मिनरल्स कहाँ पाए जाते हैं, तो मेनली अगर आप भारत में मिनरल्स देखेंगे तो झारखंड में पाए जाते हैं, वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं, उड़ीसा में पाए जाते हैं। अब अगर बात करें आप राजस्थान की, तो राजस्थान में मिनरल्स पाए जाते हैं लेकिन बहुत कम पाए जाते हैं। जम्मू एंड कश्मीर की बात करें तो यहाँ मिनरल्स बहुत ही कम पाए जाते हैं। तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग, अ, टाइप के मिनरल्स पाए जाते हैं और अलग-अलग अमाउंट भी पाए जाते हैं। जरूरी नहीं है कि हर जगह Mineral पाया ही जाए। Minerals are found, formed in different condition and human activities do not play any role in their formation. Instead only natural process are involved. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि Mineral जो है वो उनको बनने के लिए अलग-अलग कंडीशंस की जरूरत होती है, जैसे टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया। जो भी प्रेशर टेम्परेचर मिलता आता है तो उस हिसाब से Mineral का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी Mineral के फॉर्मेशन को चेंज नहीं कर सकती है। जैसे Mineral कहीं अगर बन रहा है, कहीं Mineral का फॉर्मेशन हो रहा है किसी रॉक में, तो कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी ऐसी नहीं हो, है, हो, मतलब क्रिएट हुई है अभी तक जो उस Mineral के फॉर्मेशन को चेंज कर सके, ठीक है। इसमें अगले में देखिए कहा गया मिनरल्स कैन बी आइडेंटिफाई। अब देखिए कुछ टाइप्स दिए हैं जैसे Mineral को हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज के हिसाब से। जैसे कलर है तो कलर के हिसाब से गोल्ड का कलर, गोल्ड के जो मिनरल्स होंगे उनका कलर अलग होगा, आयरन के जो कलर Mineral होंगे उनका कलर अलग होगा, ठीक है। डेंसिटी के हिसाब से जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी वो ज़्यादा कठोर होगा, जिसकी डेंसिटी कम होगी वो थोड़ा सॉफ्ट होगा। तो इस तरीके से हम लोग मिनरल्स को क्या कर सकते हैं, अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। और केमिकल प्रॉपर्टीज़ जैसे सॉल्युबिलिटी। अब सॉल्युबिलिटी में क्या होता है कि जैसे कुछ ऐसे मिनरल्स आपको देखने को मिलेंगे जो हो सकता है वाटर में घुल जाएं, ठीक है, तो वाटर में सॉल्यूबल हैं। कुछ ऐसे मिलेंगे जो वाटर में ना घुले, दूसरी चीज़ में घुल जाएं, तो ये वाटर में इनसॉल्यूबल हैं। तो सॉल्युबिलिटी के हिसाब से भी मिनरल्स को डिवाइड किया जा सकता है। अब टाइप्स ऑफ मिनरल्स की बात करी जाए तो दो तरीके के मेनली मिनरल्स हैं, एक पहला है मेटालिक और दूसरा है नॉन मेटालिक। अब मेटालिक मिनरल्स में कौन-कौन से मिनरल्स आते हैं, तो ऐसे मेटल जिस, ऐसे Mineral जिसमें, जिससे हम लोग मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, तो ऐसे Mineral जिसमें से मेटल को एक्सट्रैक्ट किया जाएगा उनको कहा जाएगा मेटालिक मिनरल्स। अब इसमें इम्प्योरिटीज़ तो होंगी, लेकिन वो इम्प्योरिटीज़ कैसी होंगी उससे हम लोग को ज़्यादा लेना देना नहीं है, ठीक है। लेकिन उस इम्प्योरिटी को, जो उस, उस, उस मेटालिक Mineral में जो इम्प्योरिटी होगी, जो गंदगी होगी, उसको हटा के हम लोग प्योर मेटल को ऑब्टेन कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे आप लोग ने एक एक और का नाम सुना होगा जैसे बॉक्साइट है, ठीक है। मान लीजिए बॉक्साइट ओर है तो बॉक्साइट पूछा है, बॉक्साइट से क्या ऑब्टेन किया जाता है, तो एल्युमिनियम ऑब्टेन किया जाता है। इसी तरीके से अलग-अलग ओर होते हैं, तो Mineral से पहले ओर निकाला जाता है और फिर ओर से क्या किया जाता है, मेटल को ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट में आते हैं, इसमें देखिए क्या कहा गया, metallic minerals are generally found in igneous rocks, ठीक है। तो इसमें देखिए एक इंपॉर्टेंट बात कही गई है कि जो मेटालिक मिनरल्स होंगे वो कहाँ पाए जाएंगे, तो वो या तो इग्नियस रॉक में पाए जाएंगे या तो मेटामॉर्फिक रॉक में पाए जाएंगे, और मेनली ये कहाँ पाए जाते हैं, प्लेट्यूज में पाए जाते हैं, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक बताया था अभी हमने, सेडिमेंट्री रॉक में आपको क्या देखने को मिलता है, तो फॉसिल फ्यूल देखने को मिलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि फॉसिल फ्यूल कहाँ पाए जाते हैं, तो ये सेडिमेंट्री रॉक में पाए जाते हैं। इसके बाद नॉन मेटलिक मिनरल्स की बात करी जाए, मेटलिक Mineral में बहुत सारे एग्जाम्पल हो जाएंगे, ज़्यादा नहीं बताना, जैसे भी हमने बताया था आयरन को ऑब्टेन करने के लिए Mineral है, एल्युमिनियम ऑब्टेन करने के लिए Mineral है, तो मतलब जितने भी मेटल्स हैं सबको ऑब्टेन कहाँ से किया जा रहा है, Mineral से ही तो किया जा रहा है। नेक्स्ट में देखिए कहा गया नॉन मेटलिक Mineral क्या होंगे, तो जिसमें मेटल नहीं होगा उसको नॉन मेटलिक Mineral कहेंगे। लेकिन इसमें क्या होता है, इम्प्योर कंपाउंड्स होते हैं, Mineral फ्यूल्स होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आपको दिया गया है नॉन मेटलिक Mineral का, जैसे लाइमस्टोन हो गया, माइका हो गया। इंडिया जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है माइका का, याद रखिएगा, ठीक है। माइका का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर अगर पूछा जाए कौन है, तो इंडिया है। कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, तो ये सब क्या है, नॉन मेटलिक मिनरल्स हैं, इसमें से मेटल ऑब्टेन नहीं किया जाएगा। अब इसमें देखिए नॉन मेटलिक मिनरल्स के बारे में आपको एक और बात बताई गई है कि जो मेटलिक मिनरल्स थे वो कहाँ पाए जा रहे थे, तो वो इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में पाए जा रहे थे। लेकिन जो नॉन मेटलिक मिनरल्स होते हैं वो किसमें पाए जाते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स में पाए जाते हैं। और सेडिमेंट्री रॉक्स मेनली कहाँ देखने को मिलेंगे, तो प्लेन्स में, यंग फोल्ड माउंटेन्स में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मिनरल्स की बात करते हैं कि जो मिनरल्स है वो कंट्री वाइज पहले देखेंगे, फिर इंडिया वाइज देखेंगे कि कहाँ कौन सा Mineral डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तो अगर मेनली यहाँ बात करी जाए आयरन डिपॉजिट्स की, तो आयरन डिपॉजिट्स इंडिया, चाइना और इंडिया में पाए जाते हैं एशिया में, ठीक है। रशिया में मिलता है, यूक्रेन, स्वीडन, इन सब जगह पे आपको क्या मिलता है, आयरन डिपॉजिट्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद आते हैं ब्राजील की बात करी जाए तो ब्राजील क्या है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किसका, हाई ग्रेड आयरन ओर का। तो अगर आपसे पूछा जाए हाई ग्रेड आयरन ओर का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर क्या है, तो आप कहेंगे ब्राजील है, ठीक है। टिन का प्रोडक्शन अगर देखा जाए कॉन्टिनेंट वाइज सबसे ज्यादा कहाँ होता है, तो एशिया में होता है टिन का, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं चाइना की बात करी जाए तो चाइना देखिए बहुत सारे मिनरल्स में लीड करता है, जैसे लेड सबसे ज़्यादा चाइना में होता है, एंटीमनी, टिन और टंगस्टन, ये सारी चीज़ें चाइना में सबसे ज़्यादा होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं नॉर्थ अमेरिका की बात अगर करी जाएगी तो नॉर्थ अमेरिका को तीन जोन में डिवाइड किया गया है, ठीक है। Mineral डिपॉजिट्स मेनली इन तीन जोन्स में पाए जाते हैं। तो जो पहला जोन है उसको कहा गया है Canadian region, Canadian region north of Great Lakes. Second दिया गया अप्लाशियन रीजन और तीसरा दिया गया mountain ranges in the western part of the continent. तो ये तीन आपको डिवीजन दिए गए हैं नॉर्थ अमेरिका के और इसी में मेनली मिनरल्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। चिली और पेरू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कॉपर का प्रोडक्शन अगर पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा कहाँ है तो आप कहेंगे चिली में है, और सेकंड नंबर पे कहाँ पर है, पेरू में है।
ठीक है, ब्राजील और बोलीविया की बात करी जाए तो ब्राजील और बोलीविया हाईएस्ट प्रोड्यूसर्स हैं किसके, टिन के। ठीक है, लेकिन टिन अगर आप देखेंगे तो टिन तो चाइना में भी हो रहा है, टिन तो चाइना में भी हो रहा है, लेकिन हाईएस्ट जो है वो चाइना में है। लेकिन अगर यहाँ ब्राजील और बोलीविया की बात करी जाए तो ये मेनली आप अगर देखेंगे तो ये भी सबसे बड़े प्रोड्यूसर्स हैं टिन के। ठीक है, लेकिन फर्स्ट नंबर की बात करिए तो चाइना ही आएगा, उसके बाद ब्राजील, बोलीविया ऐसे करके आ जाएगा, मतलब टॉप प्रोड्यूसर्स हैं टिन के। इसके बाद अफ्रीका कॉन्टिनेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मिनरल्स के केस में, क्योंकि यहाँ पर सबसे रिच रिसोर्सेज पाए जाते हैं, जैसे गोल्ड है, गोल्ड हो गया, डायमंड हो गया, ये सारी चीज़ें कहाँ देखने को मिलेंगी, अफ्रीका में देखने को मिलेंगी। और mainly South America, Zimbabwe, Zaire में भी ये सारी चीज़ें देखने को आपको मिलती हैं, जैसे गोल्ड हो गया। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की बात अगर करी जाएगी तो ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्या है, बॉक्साइट, और बॉक्साइट से क्या ऑब्टेन किया जाता है, एल्युमिनियम ऑब्टेन किया जाता है। It also produces gold, diamond, iron, tin, nickel, ये सब चीज़ें भी यहाँ पर होती हैं। अच्छा, दो नाम या मतलब एक ही नाम है, काल गुर्दगी, ठीक है, काल गुरली इसको कहा जाएगा, काल गुर्दगी नहीं कहेंगे, काल गुरली कहेंगे। अब ये अगर देखा जाए ये कहाँ पर है, तो ये ऑस्ट्रेलिया में है, और ये किस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये गोल्ड के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है। ठीक है, तो ये दोनों बात आप लोग याद रखिएगा, कूल गार्डी भी याद रखिएगा, काल गुरली भी याद रखिएगा, ये दोनों दोनों जगह कहाँ पर हैं, ऑस्ट्रेलिया में है, और किसके लिए फेमस हैं, गोल्ड के लिए फेमस हैं। अब भारत की बात करते हैं मिनरल्स इन इंडिया, जैसे आयरन की बात अगर करी जाए तो आयरन झारखंड, छत्तीसगढ़ में मेनली पाया जाता है। बॉक्साइट जिससे एल्युमिनियम निकाला जाता है वो झारखंड और उड़ीसा। माइका देखा जाए तो झारखंड और बिहार, मतलब इन तीनों जगह पे झारखंड सबसे ज़्यादा है। आयरन में, बॉक्साइट में और माइका से सबसे आगे कौन है, झारखंड है। कॉपर में सबसे आगे कौन है, कॉपर में आप खेतरी माइंस देखेंगे तो खेतरी माइन जो है ये कॉपर के लिए फेमस है, और ये कहाँ पर है, झारखंड में है, और दूसरा मध्य प्रदेश है, तो ये कॉपर के लिए फेमस है। मैंगनीज देखा जाए तो महाराष्ट्र है। लाइम स्टोन देखा जाए तो बिहार, झारखंड है। गोल्ड देखा जाए तो कोलार फील्ड्स हैं, आपने केजीएफ पिक्चर देखी होगी तो केजीएफ में कोलार गोल्ड फील्ड्स हैं, ठीक है, तो ये कहाँ पर है, कर्नाटका में है, तो वही गोल्ड के लिए फेमस है। सॉल्ट की बात अगर करी जाए तो नमक सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो सी, लेक और रॉक्स में नमक पाया जाता है। ठीक है, अब उसी चीज़ को यहाँ पर आप देख सकते हैं, थोड़ा सा रिटर्न फॉर्म में लिख दिया गया है। जैसे हाई ग्रेड आयरन ओर की बात अगर करी जाएगी तो झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ये सब स्टेट्स हैं जो सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। बॉक्साइट की बात करी जाएगी तो बॉक्साइट सबसे ज़्यादा मतलब ये राजस्थान में होता है, राजस्थान में भी होता है, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, इन सब जगहों पे होता है। माइका की डिपॉजिट सबसे ज़्यादा झारखंड में देखने को मिलेगी, बिहार, आंध्र प्रदेश में। कोलार अभी बताया था आपको, गोल्ड सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है कोलार में, मतलब फेमस है गोल्ड के लिए। सिलिकॉन अगर देखा जाए, सिलिकॉन किसके लिए फेमस है, तो इसके जो कंप्यूटर है, ठीक है, तो जो कंप्यूटर के आप देखेंगे चिप्स जो हैं, ठीक है, कंप्यूटर चिप्स जो होते हैं, सिलिकॉन चिप्स होती हैं, उस वो सिलिकॉन की बनी हुई होती हैं। कंप्यूटर इंडस्ट्री में इनका बहुत यूज़ होता है। और मेनली ये किससे बनती हैं, तो ये क्वार्ट्ज से ऑब्टेन करी जाती है। क्वार्ट्ज कहाँ मिलती है, तो सैंड में मिलती है।
ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ मिनरल्स। अब देखिए मिनरल्स ऐसी चीज़ है जो नॉन रिन्यूएबल है। अभी हमने आपको बताया कैसी चीज़ें हैं सब, ये नॉन रिन्यूएबल है, मतलब इनको रिन्यू होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा या ये रिन्यू हो ही नहीं पाएंगी। तो इसीलिए, और क्योंकि लिमिटेड क्वांटिटी में, ऐसा तो है नहीं अनलिमिटेड है जितना यूज़ करिए, ठीक है, तो लिमिटेड है। अब लिमिटेड अगर कोई चीज़ है तो उसको बहुत जुडिशली यूज़ करना चाहिए, उसको बहुत अच्छे से यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर रिसाइकलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, रिड्यूसिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है कि Mineral जो है वो बहुत कम अमाउंट में प्रेजेंट है या लिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट है, जिसकी वजह से इनको बहुत प्रॉपरली यूज़ करना है और रिसाइकलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मिनरल्स की और रिड्यूसिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मिनरल्स की। पावर रिसोर्सेज पे आते हैं। पावर रिसोर्सेज क्या है? तो पावर रिसोर्सेज जिससे हम लोग को इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। पावर मतलब एक तरीके से यहाँ पर किसकी बात करी जा रही है? इलेक्ट्रिसिटी की बात करी जा रही है। पावर मीन्स एनर्जी। पावर मतलब क्या है? एनर्जी होता है। We require power for everything. तो कोई भी अगर काम हमको करना है, जैसे आपको अगर मोबाइल पे वीडियो देखना है तो भी इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत है। अगर मान लीजिए सोचिए इलेक्ट्रिसिटी ना हो तो हम मोबाइल कैसे चार्ज करेंगे? मोबाइल चार्ज नहीं करेंगे तो मोबाइल चलेगा नहीं, ठीक है। तो हर काम के लिए छोटे से छोटा बड़े से बड़ा काम अगर करना है तो इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ती है। अब ये जो पावर रिसोर्सेज हैं दो तरीके के देखने को मिलेंगे, कन्वेंशनल और एक नॉन कन्वेंशनल। कन्वेंशनल का मतलब होता है जो पुराने ज़माने में भी चलते थे, ठीक है। पुराने ज़माने में जैसे थर्मल पावर प्लांट हो गया, कोयले वाला पावर प्लांट हो गया, तो ये कन्वेंशनल में आ जाएगा। और नॉन कन्वेंशनल में वो आएगा जो आज नए, अ, मतलब इस सेंचुरी में जो स्टार्ट हुआ है, जैसे सोलर पैनल की अगर बात करी जाए, सोलर सेल्स की बात करी जाए, तो ये सब नई टेक्नोलॉजी है। तो जो नई टेक्नोलॉजी की बात होती है तब उसको हम लोग कहते हैं नॉन कन्वेंशनल, पुरानी टेक्नोलॉजी की बात होती है तो उसको कहते हैं कन्वेंशनल, ठीक है। अब यहाँ पर कन्वेंशनल में कहा गया है they have been used for long time, मतलब बहुत पहले से इसको यूज किया था। जैसे फायरवुड, फायरवुड आपको पता होगा गाँव में आज भी चाहे जितना भी, अ, गैस वैस प्रोवाइड कर दी जाए, लेकिन फिर भी जो गांव की महिलाएं हैं वो किसमें खाना बनाती हैं? चूल्हे में बनाती हैं, ठीक है। चूल्हे में खाना बनाती है और चूल्हे में क्या यूज़ की जाती है? तो लकड़ियाँ यूज़ करी जाती हैं, ठीक है। तो इसको कहते हैं कन्वेंशनल पावर सोर्सेज। और नॉन कन्वेंशनल पावर सोर्स की बात अगर करी जाए तो इसमें बहुत कुछ आ जाएगा, जैसे सोलर आ जाएगा, विंड आ जाएगा, ठीक है, हाइड्रो आ जाएगा। तो ये सब का सब नॉन कन्वेंशनल पावर सोर्सेज है। ये रिसेंटली यूज़ किए जा रहे हैं क्योंकि पहले डेवलप नहीं थे, अब ये डेवलप होने लग गए हैं, ठीक है। अब थोड़ी सी और बातें देख लेते हैं, जैसे फायरवुड में बोला गया है, फायरवुड क्या है? तो कुकिंग और हीटिंग पर्पस के लिए फायरवुड को यूज़ किया जाता है। कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, ये सब क्या है? तो इंपॉर्टेंट फॉसिल फ्यूल्स हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम कोल, जब भी कोल से इलेक्ट्रिसिटी को ऑब्टेन किया जाएगा तो उसको कहेंगे थर्मल पावर प्लांट, ठीक है। Petroleum and its derivatives are called black gold. अब देखिए यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कही गई कि ब्लैक गोल्ड क्या होता है, तो काला सोना क्या होता है? तो पेट्रोलियम जो है, ठीक है, पेट्रोलियम जो है ये क्या है? ब्लैक गोल्ड है। और क्यों इसको ब्लैक गोल्ड कहा गया? क्योंकि देखिए इसका कलर पहली बात तो ब्लैक है, और गोल्ड क्या होता है जो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको कहते हैं हम लोग गोल्ड, ठीक है। तो ये ब्लैक कलर का है प्लस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसको क्या कहा गया, ब्लैक गोल्ड कहा गया, ठीक है। Natural gas is found with petroleum deposit, जो पेट्रोलियम डिपॉजिट्स होती हैं उसी में से ही नेचुरल गैस भी ऑब्टेन करी जाती है। अभी हमने आपको बताया था हाइड्रो पावर, तो हाइड्रो पावर ये क्या है, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स है, NCER कह सकते हैं, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्स है ये, ठीक है। और हाइडल का मतलब होता है वाटर, ठीक है। तो जब डैम बनाए जाते हैं, जैसे मान लीजिए ये डैम बना दिया गया, इस तरीके का मान लीजिए एक डैम बना दिया गया, अब इधर से नदी बहती हुई आ रही थी, पानी बहता हुआ आ रहा था, तो पानी जब आगे नहीं जा पाएगा तो धीरे धीरे करके उसकी हाइट बढ़ेगी, पानी यहाँ तक मान लीजिए आ गया। फिर क्या होता है, यहाँ से पानी को छोड़ा जाता है, गेट लगे होते हैं छोटे छोटे से, ये कह सकते हैं दरवाजे होते हैं। जब पानी को छोड़ा जाता है तो नीचे लगी होती है टरबाइन, क्या लगी होती है, टरबाइन, फैन तरीके की टरबाइन लगी होती हैं। तो जब पानी इस टरबाइन पे गिरता है तो क्या होता है, फैन रोटेट होता है, और फैन के रोटेशन से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, ठीक है। तो इस तरीके से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है उसको कहते हैं हाइडल पावर, ठीक है। वन फोर्थ याद रखिएगा, 25% इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोड्यूस हो रही है वो हाइडल पावर से ही हो रही है। सबसे ज्यादा लेकिन जो प्रोडक्शन अभी भी हो रहा है वो किससे है, तो थर्मल पावर से है, मतलब कोल से है। और कहीं ना कहीं इसको कम करने की बात करी आती जा रही है क्योंकि इसमें से बहुत सारी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है जो क्या कॉज करती है, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, या ग्रीन हाउस इफेक्ट कॉज करती है। इसके बाद कहा गया है सोलर, सोलर एनर्जी की बात करी गई है, विंड एनर्जी की बात करी गई है, जियोथर्मल। अब जियोथर्मल क्या है कि जो हमारा अर्थ है, अर्थ में भी अगर आप देखेंगे अंदर हीट है, ठीक है, अर्थ के अंदर भी क्या है, बहुत सारी हीट है, तो उस हीट से जो एनर्जी मिलती है उसको कहते हैं जियोथर्मल एनर्जी। न्यूक्लियर पावर हो गया, टाइडल एनर्जी, टाइड्स की वजह से जो एनर्जी मिलती है उसको टाइडल एनर्जी कहते हैं। तो ये सब क्या है, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी या पावर सोर्सेज या रिसोर्सेज हैं। इसके बाद कॉन्टिनेंट वाइज कुछ मिनरल्स दिए गए हैं, उसको देख लेते हैं। जैसे एशिया में बोला गया है तो चाइना और इंडिया बहुत ज़्यादा मिनरल्स यहाँ देखने को मिलते हैं, और मेनली कौन से, आयरन ओर देखने को मिलेगा। इसके बाद एशिया जो है वो टिन का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा करता है, ठीक है, half of their total tin production Asia में ही होता है, और मेनली चाइना, मलेशिया और इंडोनेशिया में टिन सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। चाइना की बात अगर करिए, देखिए चाइना एक ऐसा कंट्री है जो हर चीज़ में, चाहे आप एग्रीकल्चर देख लें उसमें भी बहुत आगे है, मिनरल्स देख लें उसमें बहुत आगे है, टेक्नोलॉजी देख लें उसमें बहुत आगे है, ठीक है। तो China also leads in the production of lead, antimony and tungsten, इसमें भी चाइना बहुत आगे है, ठीक है। ये यूरोप पे आते हैं, यूरोप में देखिए क्या क्या चीज़ें हैं, तो आयरन ओर जो है वो यूरोप में भी पाया जाता है। कंट्रीज विद लार्ज, अब देखिए कौन कौन सी कंट्री में आयरन ओर सबसे ज़्यादा पाया जाएगा, तो रशिया हो गया, यूक्रेन हो गया, स्वीडन हो गया, फ्रांस हो गया, ये सब आयरन ओर के लिए फेमस हैं। नॉर्थ अमेरिका की बात करी जाएगी तो अभी हमने आपको बताया था तीन जोन में इनको बांटा गया है। कनाडियन रीजन हो गया पहला, अपलाशियन रीजन हो गया, mountain ranges of the west हो गया, और यहीं पर आपको सबसे ज़्यादा Mineral डिपॉजिट देखने को मिलते हैं।
इसके बाद आते हैं साउथ अमेरिका में, तो साउथ अमेरिका में जैसे ब्राज़ील हो गया तो यहाँ पर हाई ग्रेड आयरन ओर सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। चिली और पेरू में अभी हमने देखा था तो कॉपर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। ब्राज़ील बोलीविया में अगर आप देखेंगे तो टॉप प्रोड्यूस प्रोड्यूसर्स हैं किसके, टिन के। Mineral ऑयल अगर आप देखेंगे, Mineral ऑयल देखने को मिलता है वेनेजुला में, अर्जेंटीना में, चिली, पेरू और कोलंबिया में। साउथ अमेरिका में आएंगे तो साउथ अमेरिका में गोल्ड, सिल्वर, जिंक, क्रोमियम ये सब देखने को मिलता है। अफ्रीका में आते हैं, अफ्रीका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जो इक्वेटर, इक्वेटर में मेनली लाई करता है, मतलब इक्वेटोरियल क्लाइमेट यहाँ पर रहता है हमेशा, ठीक है। और ये यहाँ इसको ब्लैक कॉन्टिनेंट भी कहते हैं, याद रखिएगा, ब्लैक कॉन्टिनेंट भी इसको कहा जाता है। अब यहाँ की बात अगर करी जाए तो यहाँ सबसे रिच मिनरल्स पाए जाते हैं, जैसे गोल्ड का है, ठीक है, गोल्ड हो गया, ठीक है, गोल्ड सबसे ज़्यादा, डायमंड हो गया, तो ये सब कहाँ पाया जाता है, अफ्रीका में पाया जाता है। तो कॉपर के लिए भी फेमस है, आयरन और क्रोमियम सब कुछ मतलब यहाँ पर ज़्यादातर पाया जाता है। अब अफ्रीका में ऑयल कहाँ पाया जाएगा, तो नाइजीरिया, लीबिया और अंगोला में ऑयल भी पाया जाता है। ऑस्ट्रेलिया में आते हैं, ऑस्ट्रेलिया किसके लिए फेमस है, तो बॉक्साइट हो गया, गोल्ड, डायमंड, आयरन ओर, इन सब के लिए फेमस है, ठीक है। अभी हमने आपको दो डिपॉजिट्स बताए थे, जो कालगुर्ली है और कूल गार्डी है, तो ये दोनों किस कहाँ पर हैं, ऑस्ट्रेलिया में, और किसके लिए फेमस हैं, गोल्ड के लिए फेमस हैं। एंटार्क्टिका पे आते हैं। अब अंटार्कटिका आपको पता होगा यहाँ लोग तो ज़्यादा रहते नहीं है, बस रिसर्चेज होती हैं। क्यों ऐसा है, तो ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर हमेशा क्या रहती है, स्नोफॉल या स्नो रहती है, ठीक है, इतना ठंडक रहती है कि इंसान वहाँ पर एग्जिस्ट नहीं कर सकता, ठीक है। मेनली यहाँ कौन रहते हैं, एस्कीमोज रहते हैं, याद रखिएगा, एक ट्राइब है जिसको एस्कीमोज कहते हैं। और एस्कीमोज रहते कहाँ पे, तो अपना घर इग्लू बनाते हैं, इग्लू, ठीक है, बर्फ़ का घर बनाते हैं इग्लू, उसी में रहते हैं, ठीक है। अंटार्कटिका में बात अगर करी जाए तो यहाँ पर डिपॉजिट्स तो हैं, लेकिन अभी इतना पोटेंशियल नहीं है, अभी इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि उन डिपॉजिट्स को निकाला जा सके। इट हैज़ बीन फॉरकास्टेड, मतलब केवल यहाँ फॉरकास्ट किया जा रहा है, केवल यहाँ पता लगाया जा रहा है कि कोल है कि नहीं, तो कोल देखा गया है यहाँ पर, ठीक है। और भी बहुत सारे यहाँ पर और देखे गए हैं, जैसे आयरन ओर हो गया, गोल्ड, सिल्वर, ऑयल, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर पाई जा सकती हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास पूरा चैप्टर जो था हम लोग ने डिस्कस किया, पूरे नोट्स डिस्कस किए। इसके अलावा और भी बहुत सारे चैप्टर्स के नोट्स हैं जो पहले से हमने बना दिए हैं, उसको आप लोग जाके देख सकते हैं और अपना रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। अभी के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में एक और फिर से नए नोट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Till then thank you very much, good bye, जय हिंद।